सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले चेन्नई सुपर किंग्स को मिली तीन बड़ी खुशखबरियां। जानेंगे पूरी खबर, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कि चेन्नई सुपर किंग्स सनराइजर्स हैदराबाद को हरा देगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। IPL 2022 से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। IPL 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स का अगला मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेला जाएगा। चेन्नई सुपर किंग्स की शुरुआत काफी निराशाजनक रही है और अभी तक टीम एक भी मुकाबला नहीं जीत पाई है। हालांकि चेन्नई सुपर किंग्स सनराइजर्स हैदराबाद को हराकर इस सीजन की पहली जीत हासिल करना चाहेगी। सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले चेन्नई के लिए तीन बड़ी खबरें आ रही हैं जो कहीं ना कहीं खुशखबरी भी मानी जा सकती हैं। Ravindra jadeja की फॉर्म शुरुआती तीन मुकाबलों में अच्छी नहीं रही है, ना तो उनका बल्ला चला है और ना ही उनकी गेंदबाजी। लेकिन अब यहां पर अच्छी खबर आ रही है। नेट प्रैक्टिस के दौरान Ravindra jadeja के बल्ले से कई बेहतरीन शॉट्स निकल रहे थे। इसके अलावा उन्होंने गेंदबाजी भी काफ़ी अच्छी की है। निश्चित तौर पर जडेजा की अच्छी फॉर्म चेन्नई के लिए अच्छी खबर है। यहाँ पर दूसरी बड़ी अपडेट Deepak Chahar को लेकर के आ रही है। Deepak Chahar जल्द ही IPL 2022 में वापसी कर सकते हैं। Deepak Chahar अपनी चोट से उबर चुके हैं और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो लगभग 25 अप्रैल के आसपास Deepak Chahar चेन्नई की टीम में वापसी करेंगे। यहाँ पर तीसरी बड़ी अपडेट Devon Conway को लेकर के है। Devon Conway सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ वापसी करते हुए नजर आ सकते हैं। कॉनवे के वापस आने के बाद चेन्नई सुपर किंग्स की ओपनिंग जोड़ी और भी मजबूत हो जाएगी। आपको क्या लगता है कि चेन्नई सुपर किंग्स सनराइजर्स हैदराबाद को हरा पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।